हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस यानी भारतीय डाक विभाग की तरफ से आ चुकी एक और नई बम्पर सीधी भर्ती के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और साथ में आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बता देते हैं। आप सभी लोग 10 नवंबर 2023 से लेकर आने वाली 9 दिसंबर 2023 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के आवेदन कर पाएंगे। आपको पहले ही बता देते हैं, एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल पुराना वाला रहेगा, जहां पे जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट को सौ रुपये देने होते हैं और एससी, एसटी और जो पीएच कैंडिडेट होते हैं उनके लिए कोई भी एप्लीकेशन शुल्क नहीं रखी जाती, बिल्कुल फ्री में आवेदन कर पाते हैं। आपको बता दें 1800 से भी ज़्यादा पदों पर इस बार आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। बम्पर वैकेंसी है साल 2023 के आखिरी की और पोस्टें भी यहाँ पे आपको पीए यानी पोस्टल असिस्टेंट की, एसए यानी कि सॉर्टिंग असिस्टेंट की, मेल गार्ड की, पोस्टमैन की और एमटीएस की देखने को मिलने वाली है। मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी योग्यता आपका दसवीं पास ही रखा गया है, यानी कम से कम अगर आप लोग कक्षा दसवीं पास हैं तो आप सभी लोग आवेदन कर पाएंगे। इस वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा ताकि आपको सभी राज्यों की वैकेंसी के बारे में और कैटेगरी वाइज वैकेंसी के बारे में जानकारी दे सकें। और इसी के साथ आपको ये भी बता दें, सिलेक्शन प्रोसेस इसमें पुराना वाला ही रहेगा। यहाँ पे भी आपका मेरिट, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन के थ्रू सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट देखने को मिलने वाला है, यानी कोई ज़्यादा बदलाव नहीं है, बस भर्तियों के अंदर बदलाव है, नई पोस्टें हैं जहां पे आपको पीए, एसए, मेल गार्ड और साथ में पोस्टमैन की वैकेंसी के साथ एमटीएस की पोस्टें भी देखने को मिलने वाली हैं। छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो में आखिरी तक बने रहें। वीडियो पसंद आ जाती है तो वीडियो को लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सीधे नोटिफिकेशन पे चलेंगे, उसके बाद आपको आवेदन करने के प्रोसेस के बारे में जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों, नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं, government of India, ministry of communication, department of post. Notice है, डेट है 8 नवंबर 2023 की, ठीक है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट के सेक्शन पे आप लोग देख सकते हैं, जहाँ पे बताया गया है कि ऑनलाइन आपका 10 ग्यारह 2023 यानी 10 नवंबर से स्टार्ट होगा, जो कि आखिरी डेट यहाँ पे 9 बारह यानी 9 दिसंबर की रखी गई है। फीस पेमेंट की भी आखिरी डेट सेम है और जो फॉर्म में करेक्शन की विंडो है वो आपके 10 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर 2023 तक एक्टिव रहेगी। उसके बाद पोस्ट की बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल पाँच तरह की आपको पोस्टें मिलेंगी। ग्रुप सी के अंदर की पोस्टें हैं postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard और एमटीएस की पोस्टें यहाँ पे रखी गई हैं। इनका वेतन ऑलमोस्ट दो पोस्टों का पीएसए का सेम है, जैसे कि देख सकते हैं पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये का पोस्टमैन का वेतन और मेल गार्ड का वेतन यहाँ पे सेम है इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का। और एक एमटीएस की पोस्टें हैं टेंथ लेवल की, यहाँ पे अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये का वेतन रखा गया है। इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको एज के बारे में बताया गया है। देखिए सभी पोस्टों की एज लगभग सेम है, कम से कम 18 साल से लेकर 27 साल, लेकिन जो एमटीएस की एज है वो 18 से 25 साल की रखी गई है। उसके बाद यहाँ पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। आइए देखते हैं जो आपकी पीए यानी कि पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट की पोस्टें हैं, इसके लिए बैचलर डिग्री चाहिए होगी। और साथ में यहाँ पे knowledge of working on computer यानी कंप्यूटर में काम करने का ज्ञान भी आपको होना चाहिए। अगली दो पोस्टें हैं पोस्टमैन और मेल गार्ड की, इसके लिए बारहवीं पास चाहिए होगा। बारहवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और लोकल लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए। Knowledge of working on computer यानी कंप्यूटर में काम करने का ज्ञान भी आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा टू व्हीलर का लाइसेंस वगैरह बोला गया, इसको ज़रूर से देखिएगा। अगली एक पोस्ट बचती है एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की, इसके लिए केवल और केवल टेंथ स्टैंडर्ड पास यानी कक्षा दसवीं पास मांगा गया है। कोई भी लाइसेंस या कोई भी कंप्यूटर का ज्ञान होना कंपलसरी नहीं है। कुछ पोस्टें स्पोर्ट्स की भी हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यानी कि स्पोर्ट पर्सन के लिए जो वैकेंसी है उनकी जो आपकी ब्रांचेस हैं उसको देखें और यहाँ पे मेथड ऑफ सिलेक्शन यानी कैसे आपका सिलेक्शन होगा इसको देखें। पहले तो आपकी मेरिट बनेगी, जैसे कि मैंने बताया मेरिट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन है। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा और उसके बाद आपका मेडिकल जो है तो किया जाएगा। इसके बाद यहाँ से नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा डिस्क्वालिफिकेशन के वजह यानी कारण क्या हो सकते हैं, how to apply कैसे आप लोग आवेदन कर सकते हैं, इसके लिए लिंक वगैरह यहाँ पे बनाए गए हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अप्लीकेशन फ़ीस है जो कि काफ़ी सिंपल है। जो भी नॉर्मल कैंडिडेट हैं जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के, उनके लिए सौ रुपये, बाकी जो महिलाएं हैं, ट्रांसजेंडर हैं, एससी कैंडिडेट हैं, एसटी कैंडिडेट हैं, यहाँ तक कि ईडब्ल्यूएस को भी आ, कोई फीस यहाँ पे इस बार नहीं देना होगा। जनरल ओबीसी को छोड़ के मेल कैंडिडेट में बाकी सभी का एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री है। एडिट करेक्शन विंडो के बारे में जानकारी है और बाकी सभी जानकारी यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। अब बात करते हैं हम postal assistant, sorting assistant, postman, mail guard और एमटीएस की वैकेंसी के बारे में। सर्कल नेम यहाँ पे है जहाँ पे आपको सभी राज्य मिल जाते हैं, जैसे आंध्रा हो गया, असम हो गया, बिहार हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, झारखंड, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, नॉर्थ ईस्ट उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु और साथ ही साथ यहाँ पे तेलंगाना, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल से भी यहाँ पे वैकेंसी हैं। सभी की टोटल वैकेंसी है, इनको अगर प्लस करते हैं तो एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे वैकेंसी बन के निकलती हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं। और आवेदन करने से पहले अगर लोकल लैंग्वेज देखना चाहते हैं, देखिए यहाँ पे जैसे बिहार में हिंदी, छत्तीसगढ़ में हिंदी, दिल्ली के अंदर हिंदी, हरियाणा के अंदर हिंदी, हिमाचल प्रदेश के अंदर हिंदी, ये लैंग्वेज बोली जाती है। कुछ राज्य ऐसे हैं जिनकी अपनी भाषा, जैसे महाराष्ट्र की मराठी भी है और गोवा के अंदर मराठी और कोंकणी भी बोली जाती है। ऐसे ही यहाँ पे देखिए पंजाब के अंदर पंजाबी हो गया, चंडीगढ़ के अंदर हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज है, तमिलनाडु के अंदर तमिल है और उड़ीसा के अंदर उड़िया लैंग्वेज है। तो इसको आप देख सकते हैं अपने हिसाब से, इनको मैनेज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि अभी तक यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी होगी। बने रहिएगा, आगे आवेदन करने के लिंक के बारे में आपको जानकारी देंगे।
तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करें डाक विभाग की तरफ से आ चुकी एक नई भर्ती के बारे में, जिसके बारे में मैंने आपको कंप्लीट नोटिफिकेशन शो कर दिया है। नोटिफिकेशन ऑलरेडी आउट हो चुका है। P A S A mail guard, postman और एम टी एस की वैकेंसी है। एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे पोस्टें हैं। दसवीं पास के लिए भर्ती आ चुकी है। नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस आखिरी डेट है। ऑल इंडिया लेवल की जॉब भी है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाएंगे। अगर यहाँ तक वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए देखते हैं कैसे आप लोग आवेदन करेंगे। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग क्लिक करके सरकारी जॉब टीवी डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ पाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको इस वैकेंसी की कंप्लीट अपडेट मिल जाएगी। यहाँ से आपका मेन पेज स्टार्ट होगा। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट यानी D O P government of India की तरफ से recruitment, post name P A S A mail guard और पोस्टमैन के साथ एम टी एस की एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे वैकेंसी, गवर्नमेंट जॉब और टेन ट्वेल्थ और डिग्री वाले कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे। अठारह से सत्ताईस साल की एज और एस सी एस टी के साथ ओ बी सी को एज में छूट भी यहाँ पे मिलने वाली है। मेरिट लिस्ट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा और नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस आवेदन करने की आखिरी डेट होने वाली है। कौन-कौन आवेदन कर पाएगा तो ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, मेल एंड फीमेल, महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे जनरल ओबीसी का लगेगा। ईडब्ल्यूएस के साथ यहाँ पे जो S C S T P H candidate है उनका एप्लीकेशन फ़ीस बिल्कुल फ्री रहने वाला है। हम बात करते हैं यहाँ पे हम आपके एज के बाद यहाँ पे जो आपके फॉर्म फिलअप की प्रोसेस है उसके बारे में, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। डेट्स भी आप लोग देख सकते हैं। बस ध्यान रखिएगा कि नौ दिसंबर आखिरी डेट की आप जो है तो आखिरी डेट है, उससे पहले आपको आवेदन करना है। इंपॉर्टेंट लिंक के ऑप्शन पे आने के बाद सभी इंपॉर्टेंट लिंक मिल जाते हैं, जैसे अप्लाई का, नोटिफिकेशन का, ऑफिशियल वेबसाइट का और भी गवर्नमेंट जॉब वगैरह देखने के लिंक यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं आप सभी को जो है तो आवेदन करने की कंप्लीट वीडियो दूं, उसके लिए आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा। लाइक करें, तीन सौ लाइक का टारगेट कंप्लीट करें, आवेदन करने की वीडियो आपको मिल जाएगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।